औसत चाल, जिसे हम Average Speed कहते हैं। अब इसको ध्यान से जरा देखेंगे, औसत चाल और चाल में बहुत ही ज्यादा समानता है। देखेंगे, जब कोई गतिमान वस्तु समान समय अंतराल में भिन्न भिन्न दूरियां तय करती है तब वस्तु की द्वारा चली गई कुल दूरी को, याद रखेंगे, कुल दूरी को यात्रा में लगे कुल समय से भाग देने पर उस वस्तु की औसत चाल निकाल लेते हैं। जैसे कोई भी अगर एक वस्तु है चलती है तो वह एक समान चाल से नहीं चलती है, वह एक मिनट में एक मीटर भी जाएगी और फिर अगले एक मिनट में वह चार मीटर भी जा सकती है। यानी कोई भी गतिशील वस्तु के गति में अंतर हो सकता है, यानी एक ही गतिशील वस्तु समान समय अंतराल में भिन्न भिन्न दूरियां तय करती हैं। तो अगर हम उसका चाल निकालेंगे तो उस चाल को हम औसत चाल कहेंगे। आइए इसकी परिभाषा देख लेते हैं कि किसी गतिमान वस्तु द्वारा एकांक समय अंतराल में तय की गई औसत दूरी को उस वस्तु की औसत चाल कहते हैं और इसे भी भी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखते हैं औसत चाल भी है और इसको औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा। अब देखेंगे, लिखेंगे कुल दूरी, कुल दूरी बटे इस कुल दूरी को तय करने में लगा कुल समय। तो कुल दूरी बटे कुल समय, तो दूरी का जो होगा हम हमेशा लिखते हैं एस से रिप्रेजेंट करते हैं और समय को टी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पर भी हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि v बराबर s by T, same वही सूत्र है जो चाल की है। अगर हम चाल यानी यहां पर देखें औसत चाल का मात्रक की बात करें तो औसत चाल v बराबर क्या है, एस बाई टी। तो v यानी औसत चाल, औसत चाल v का मात्रक बराबर क्या हो जाएगा, एस का मात्रक और फिर नीचे क्या है, टी का मात्रक। ठीक है, अब एस का मात्रक एस क्या है, चली गई दूरी है, और दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। ठीक है, और टी मतलब समय, और समय का मात्रक क्या होता है, सेकेंड होता है। तो इस तरह से हो सकता है कि औसत चाल का भी मात्रक क्या है, मीटर प्रति सेकेंड होता है। तो याद रखेंगे कि औसत चाल का जो मात्रक होता है वह भी क्या होता है, मीटर प्रति सेकेंड होता है। ठीक है, आइए एक न्यूमेरिकल हल कर लेते हैं। एक वस्तु 50 मीटर की दूरी को 10 सेकंड में तय करती है तथा पुनः 100 मीटर की दूरी को 40 सेकंड में तय करती है, तो वस्तु की औसत चाल ज्ञात कीजिए। अतः हम जानते हैं कि वस्तु की औसत चाल बराबर औसत चाल भी बराबर होता है आपका कुल दूरी बटे कुल समय। तो कुल दूरी देखेंगे, यहाँ पे 50 मीटर है, यहाँ पे 100 मीटर, तो जोड़ लेंगे 50 प्लस 100 मीटर में होगा ये, बटे कुल समय देखेंगे 10 सेकेंड यहाँ लगा है और 40 सेकेंड यहाँ लगा है, तो 10 प्लस 40 ये किसमें है, सेकेंड में है। तो टोटल अब हम यहाँ पर देखेंगे तो टोटल तय की गई दूरी कितनी है, 150 मीटर, ठीक। और कुल समय कितना लगा है, 40 10 50 सेकेंड लगा है। अब भाग देंगे तो पांच तिहाई पंद्रह, यानी तीन मीटर प्रति सेकेंड, ये इस वस्तु की औसत चाल होगी। यानी औसत चाल भी बराबर आपका कितना गया, तीन मीटर प्रति सेकेंड। इस तरह से आप न्यूमेरिकल हल करेंगे। अब दूसरा प्रश्न देखते हैं कि एक कार का ओडोमीटर, यानी अब ओडोमीटर क्या होता है इसको जान लेते हैं। जो गाड़ी पर बना होता है, सुई ऐसे चलती है, वह किलोमीटर प्रति प्रति घंटा की स्पीड से बताती है कि कोई गाड़ी की स्पीड कितनी है। और उसमें देखेंगे आपका डिजिट ऐसे लिखा रहता है, इधर एक दो तीन, यहाँ पे पता चलता है कि हमारी गाड़ी कितने दूरी तय कर चुकी है। तो वही है कि एक कार का ओडोमीटर यात्रा के समय 2000 किलोमीटर प्रदर्शित करता है। यानी एक जो कार है उसका ओडोमीटर अभी जब प्रारंभ करने जा रहा है यात्रा तो उस पर प्रदर्शित कर रहा है 2000 किलोमीटर। और यात्रा के समाप्ति के समय, और जब यात्रा समाप्ति हो जाती है तो उसके द्वारा जो प्रदर्शित किया गया डिजिट है वो क्या है, 2480 किलोमीटर है। यदि यात्रा करने में 8 घंटे लगे हों तो कार की औसत चाल किलो प्रति घंटा तथा मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात कीजिए। तो हम औसत चाल यानी भी बराबर क्या लिखते हैं, कुल दूरी बटे कुल दूरी बटे कुल समय। तो कार के द्वारा कितनी दूरी चली गई, पहले वो प्रदर्शित कर रहा था 2000 किलोमीटर, अब समाप्त हो गया दूरी यात्रा तो दूरी बता रहा है 2480 किलोमीटर, यानी 2000 किलोमीटर से 2480 किलोमीटर के बीच की दूरी चली गई है। तो कुल दूरी हम निकालेंगे कितना, 2480 माइनस 2000। अब ये किसमें है, किलोमीटर में, याद रखेंगे। और समय कितना लग रहा है, कुल समय इसको यात्रा करें कुल 8 घंटे लग रहे हैं, तो 8 यहां पर लिख देंगे 8 घंटा। तो इस तरह से देखेंगे, ये जब घटाएंगे तो बचेगा 480 किलोमीटर, फिर लिख देंगे 8 घंटा। अब 8 से इसको काट देंगे तो 8 छक्के 48, यानी 60 किलोमीटर हो गया, और नीचे सिर्फ बच गया क्या, हावर घंटा। यानी अब उसकी औसत चाल कितनी हो गई, 60 किलोमीटर प्रति घंटा, ये इसकी औसत चाल हो जाएगी। अब कह रहा है किलोमीटर प्रति घंटा में तो आपने बता दिया, अब मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात करना है। तो इसी को मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, हम 60 ये किलोमीटर है इसको मीटर में बदलेंगे, क्योंकि मालूम है कि एक किलोमीटर बराबर होता है एक हज़ार मीटर। तो 60 में हम क्या करेंगे, एक हज़ार का गुणा कर देंगे, ये बदल जाएगा आपका मीटर में। अब फिर क्या करेंगे, नीचे क्या है, घंटा है, तो घंटा में कितने सेकंड में चूंकि बदलना है तो एक घंटा में 60 मिनट होता है और 60 मिनट में यानी पर मिनट में 60 सेकंड होता है, तो इसलिए यहाँ पर 60 गुणे 60 कर देंगे, 60 सेकंड हो जाएगा। यानी बराबर अब ये हो जाएगा छः जीरो तीन शून्य ये है तो तीन शून्य इधर ऐसे रख देंगे, मीटर हो गया अब, और नीचे क्या हो गया, छह के छत्तीस सौ सेकेंड हो गया। अब हम इसको कैलकुलेट करके भाग दे देंगे तो इसको ये दोनों ऐसे कट जाएंगे। अब हो गया 600 बटे छत्तीस। कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर 6 से काटते हैं तो हो जाएगा 100 बटे छः, और 6 से इसमें भाग देंगे तो, तो आंसर लगभग सोलह दशमलव छः छः मीटर प्रति सेकेंड आ जाएगा। इस तरह से हम देखेंगे कि उस कार की औसत जो चाल होगी वो कितनी हो जाएगी, देखेंगे 60 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी, ठीक है। और अगर उसी का मीटर प्रति सेकंड में निकालेंगे तो वो हो जाएगी सोलह दशमलव छः छः आएगा, तो छः सात मीटर प्रति सेकंड लिख सकते हैं। इस तरह से हम किसी भी वस्तु की गति को मीटर में प्रति सेकंड में या किलोमीटर प्रति घंटा में निकाल सकते हैं।